मेरा सवाल आपसे है। आ, जी, उन्होंने कहा कि एक बच्चे के पीछे लोग पड़े हुए हैं क्योंकि वो सफलता सफलता की दौर पर अपने चल रहा है, लेकिन एक बच्चे के सफल सफल होने के लिए किसी माँ को गंदा कहना, बुरा कहना, ये कौन सी श्रेष्ठता की बात है?
आम आदमी पार्टी से, ठीक
देखिए अंजना जी, पहली बात ये, बड़ा अच्छा सवाल इन्होंने किया।
बैठ।
जो भारतीय जनता पार्टी की वीडियो का सहारा लेना पड़ रहा है ना, मैं बार बार यही बात कह रहा हूं कि दुर्भाग्यपूर्ण है कि 27 साल में इनके पास कोई एजेंडा नहीं है, कोई पुरानी पुरानी वीडियो निकाल के लेके आ रहे हैं।
बच्ची ने क्या पूछा? बच्ची ने क्या पूछा आपसे?
मैं स्मृति ईरानी जी की वीडियो दिखा देता हूं अभी, मोदी जी के लिए क्या कह रही थी, मैं इस पर मैं उसी का जवाब दे रहा हूं।
बच्ची ने क्या पूछा?
मैं स्मृति ईरानी जी की वीडियो दिखा देता हूं अभी, क्या कह रही थी वो।
आप हाँ तो आप आप नकल करने के लिए आए हैं बीजेपी की, क्या बात कर रहे हैं?
नहीं, नकल करने के लिए नहीं आए, हम बताने के लिए आए कि भारतीय जनता पार्टी को आज वीडियो का सहारा लेना पड़ रहा है।
अरे उल्टा फायदा हो जाएगा, समझिए।
तीन साल पुरानी फेक वीडियो, एडिटिंग वीडियो ले लेके सामने आना पड़ रहा है भारतीय जनता पार्टी को आज।
अरे फायदा हो जाएगा उल्टा। चलिए
मेरा प्रश्न आपसे है, अभी एक वीडियो थी तो उसमें केजरीवाल जी ने बोला था कि देव दानव राक्षस करके बोला था, तो उसमें क्या जो गुजरात का जो चुनाव है वो इन बेकार की बातों पर लड़ा जाएगा या फिर जो मुद्दे हैं, जो मेन मुद्दे हैं उन पे लड़ा जाएगा?
देखिए, आम आदमी पार्टी का एजेंडा बहुत क्लियर है।
बैठ जाओ।
आम आदमी पार्टी, हम भारतीय जनता पार्टी से बार बार पूछते हैं कि आप बताइए कि आपने गुजरात में क्या किया, आप बताइए गुजरात की शिक्षा व्यवस्था में आपने क्या किया।
हम्म हम्म नहीं, बच्ची पूछ रही थी कि दानव, राक्षस, कंस ये सब लाने की क्या जरूरत है?
गुजरात में गुज, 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 मैं बता देता हूं, गुजरात के अंदर हमने कहा, हम तो कहते हैं कि आम आदमी पार्टी शिक्षा स्वास्थ्य पे लड़ाई लड़ती है, लेकिन जब दानवों का, जिनकी हम कंस की बात कर रहे हैं, जब वो कंस अपनी मारपीट पे, गुंडागर्दी पे अगर उतर के आएंगे तो निश्चित रूप से किसी का जन्म होगा और उनका
ये, ये, हाँ हाँ छोटा छोटा जल्दी जल्दी पूछे, ठीक है।
मेरा
अब
उनका वो करेंगे।
क्वेश्चन आपसे है, आपने जैसे बोला कि आप जो है आपको आशीर्वाद मिल रहा है लाइक जनता का, तो बट the thing is कि आप लोग फिर काम कीजिए ना।
एक सेकंड, जनता,
उन्होंने जैसे बताया कि सड़कों पर गड्ढे हैं तो it's true, अगर पेंशन नहीं आ रही है बहुत टाइम से तो it's true, तो फिर वो क्यों हो रहा है?
हाँ काम वगैरह पे जवाब नहीं देते हैं आप, जल्दी जल्दी पूछे।
सर मैम मेरा सवाल गौरव भाटिया सर से है।
माइक छोड़ दीजिए, मैं हाँ बोलिए।
हाँ, आ, परा, पराठे पे इतनी इतनी ज़्यादा इतनी ज़्यादा जीएसटी लगाई जा रही है पराठे पे, तो <laughs> सर ये पराठे पे क्यों जीएसटी लगा रहे हो?
उनको लग रहा है वहां तो ढोकला खाते हैं लोग, तो पराठे, जब पंजाब में दिल्ली में चुनाव होगा तो पराठे की सोचेंगे, लेकिन जीएसटी पर, महंगाई पर और सड़कों की हालत पर जो सवाल है उसका जवाब आपको देना है।
पराठे पे जीएसटी क्यों?
सर मेरा क्वेश्चन आपसे है।
हाँ
आ, एक आ, अभी आपने अग्निपथ स्कीम लॉन्च की है, तो एक विधायक या एमपी या एमएलए एक दिन के लिए भी कोई भी व्यक्ति अगर बनता है तो उसको जिंदगी भर की पेंशन मिलती है। वहीं एक अग्निवीर चार साल के वर्क टेन्योर के बाद भी खाली हाथ वापस जाता है, तो क्या ये चीज़ कभी बदलेगी या फिर हमेशा ऐसे ही चलेगा?
हम्म ठीक है, तीन सवाल हैं बीजेपी के लिए, ठीक है।
मेरा सवाल आपसे है कि गुजरात में इतने इतने वर्षों से बीजेपी है तो आप किन बेसिस पे जो है ये पूरा सोच कर चल रहे हैं कि इस बार आप जीत जाएगी?
आप बैठ जाइए मैडम। ठीक है, चलिए तीन सवाल थे।
हाँ।
सड़कों पर गड्ढे हैं, सच्चाई है, पेंशन में देरी हो रही है, सच्चाई है, और इन तमाम मुद्दों पर आप लोग जवाब नहीं देते हैं।
हम्म मैं हाँ
दूसरा, पराठे पर भी जीएसटी क्यों? और तीसरा आपने सुन लिया, तीनों का जवाब नोट कर लिया।
बिल्कुल। देखिए, नोट भी कर लिया और कुछ चीजें मैं जरूर कहना चाहूंगा, क्योंकि यहाँ पे कंस कंस कहने वाले भी आए हुए हैं, तो पहले तो इनको दिखाना था कि असली कंस कौन है। और जनता जो है ये जब जाते हैं तो मालूम है क्या सुनते हैं, ये कहते हैं अरविंद केजरीवाल रेवड़ी ले लो, रेवड़ी ले लो, हम बेवड़ी हैं, बेवड़ी हैं। तो जनता कहती है ना रेवड़ी ना बेवड़ी, कोई सरकार, हमें विकास वाली सरकार चाहिए भारतीय जनता पार्टी की।
एक बार हम सीट नंबर बता रहे हैं, जरा दर्शकों को अपने दिखा दें, क्योंकि आपने अभी लोकसभा का तो जिक्र किया, लेकिन आपने विधानसभा का भी, विधानसभा का भी देखिए, यहां पर मामला बीजेपी निन्यानवे, सतहत्तर कांग्रेस और उनचास फीसदी वोट आपको मिले थे, इकतालीस फीसदी वोट, सिर्फ आठ फीसदी वोट का फासला था बीजेपी और कांग्रेस के बीच में।
हाँ, मैं विधानसभा का भी बता दूं, बता दूंगा। है सिर्फ, सिर्फ आठ फीसदी, सिर्फ आठ फीसदी, सिर्फ आठ फीसदी, सिर्फ आठ फीसदी है ना, एक एक फीसदी में मतलब सीटों का फर्क आ जाता है।
हाँ, सिर्फ आठ, सिर्फ आठ फीसदी का था, लेकिन सीटें हाँ आपकी ज्यादा थी। अच्छा, आठ फीसदी का
अंजना जी देखिए कितनी खूबसूरती से आंकड़े करती है, सिर्फ आठ प्रतिशत है। वो भी दिन आएगा इस बार, सुनिए, इस बार चुनाव के परिणाम आएंगे।
करीब है आपके, कहां से फिसल के निन्यानवे पे पहुंचे?
अंजना जी सुनिए तो, इस बार जब चुनाव के परिणाम आएंगे ना, ये दोनों तो शायद आए नहीं, गायब हो जाते गधे के सर से सींग जैसे। मैं आऊंगा और आप कहेंगे सिर्फ बाईस प्रतिशत का फासला रह गया भारतीय जनता पार्टी।
जैसे आपने बाल कटवा लिए थे, महाराष्ट्र के इलेक्शन में रेजर लेके आए थे कि हम बाल मुड़वा लेंगे अगर
अब बोलिए, आपकी आपकी आवाज आ रही है,
नहीं
सरकार नहीं बनी तो।
आपकी आवाज जा रही है, प्लीज प्लीज सुरेंद्र जी, इसके बाद आप ही का मौका।
ऐसे अच्छा नहीं लगता मतलब। देखिए अंजना जी, सबसे बड़ी बात क्या है, पांच तीनों प्रश्नों के उत्तर मैं दूंगा।
तीनों प्रश्न का जवाब। हाँ हाँ,
देखिए, पांच साल बाद सरकारें बदल जाती है। लोग कहते हैं एंटी इनकम्बेंसी थी, आशा के अनुरूप काम नहीं किया सरकार। यहां पच्चीस साल से ऊपर हो गए हैं, भारतीय जनता पार्टी बार बार आ रही है, प्रो इनकम्बेंसी है, कुछ तो काम किया होगा, कुछ तो ईमानदारी देखी होगी। और जो तीनों प्रश्न है उसका उत्तर दे देता हूं। डबल इंजन की सरकार क्यों आती है मैं बताता हूं आपको। आपने बात करी एजुकेशन की, मैं एजुकेशन का आंकड़ा देता हूं। सबसे पहले स्कूल ड्रॉप आउट रेट तैंतीस प्रतिशत था दो हज़ार एक में, तैंतीस परसेंट, अब कितना है? थ्री परसेंट, नाइन्टी परसेंट कम किया। सरकार ठीक रही होगी ना।
रिपीट हो रहा है अंजना जी।
यूनिवर्सिटी इक्कीस थी, अब एक सौ तीन हो गई। कॉलेज सत्रह सौ पचहत्तर थे, अब तीन हजार एक सौ सत्रह हैं। और इंजीनियरिंग कॉलेज छब्बीस से एक सौ तैंतीस। दूसरा, अग्निपथ की बात करी स्कीम की, मेरी बहन ने सवाल पूछा, मैं ये बता दूं, ऐसा नहीं है कि अग्निपथ जो आ रही है हमारी स्कीम, उसकी वजह से जो रेगुलर भर्ती होती थी और उसके बाद सैनिकों को पेंशन मिलती है और बाकी भी सहूलियत मिलती है, वो बंद हो जाएगी, वो चलती रहेगी। लेकिन अग्निपथ एक मौका है कि आप देश की सेवा करें, ट्रेन हो और सारी सुविधाओं के साथ फिर मुख्य धारा में और भी जॉब पाए।
नहीं नहीं, उनका प्रश्न कुछ और था। वो पूछ रहे थे कि विधायकों और सांसदों को लेकर आपके नियम अलग रहते हैं और आम लोगों के लिए अलग नियम रहते हैं।
मैंने मैंने देखिए ऐसा,
वो कुछ दिन के लिए भी बन जाए तो उसके बाद आजीवन उनको सुविधाएं मिलती हैं, और यहां पर चार साल के बाद रफा दफा।
देखिए ये भारतीय जनता पार्टी का मानना है और मेरा भी व्यक्तिगत मत है कि सैनिक जो हमारे देश के लिए करता है उसकी तुलना किसी से नहीं हो सकती है। लेकिन मैं आपको बता सकता हूं कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार में ही एक उदाहरण दे देता हूं। पहले बुलेट प्रूफ जैकेट मांगते थे, सोनिया माता कहती थी नहीं वीवीआईपी चौपर लाओ। दो लाख छत्तीस हजार बुलेट प्रूफ जैकेट अगर किसी ने सुनिश्चित करी, वन रैंक वन पेंशन लाया सैनिकों के लिए, तो वो नरेंद्र मोदी जी है। ये भी सच्चाई है, ये फर्क है और हमें गर्व है अपने सैनिक पे, जो हो सकेगा वो आगे भी करते रहेंगे। एक प्रश्न आया जीएसटी पे, तो आपने बात कर दी कि पराठे और थेपले में फर्क है।
हाँ।
देखिए मैं आपको ये बता दूं, ऐसा नहीं है अंजना जी कि जीएसटी जो है वो पहले नहीं लगता था, खाने की जो वस्तुएं थी लगता था। पंजाब में इनकी सरकार थी, 800 करोड़ रुपए इन्होंने वैट लगाया, नाम वैट था, लगता था। और अब जो जीएसटी लगा है उसमें कांग्रेस की सरकारों के मंत्री रहे, जीएसटी काउंसिल ने यह फैसला किया और केवल पैकेज्ड प्रोडक्ट्स पे जीएसटी है। और इसीलिए ये कहना अगर एक रुपया आएगा तो एक रुपया आपके लिए लगेगा, ये नहीं कि 90 पैसे तो चले जाएंगे गांधी परिवार के पास और 10 पैसे चले जाएंगे जनता।
ठीक है।